Hello everyone, my name is Divya and welcome to my channel Fun with Divya Mishra. So friends, आज हम पढ़ने वाले हैं हिंदी हरियाली पुस्तक का पाठ एक, शाम एक किसान, जिसके रचयिता सर्वेश्वर दयाल सक्सेना है। इसको पढ़ने से पहले आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर दीजिएगा। सो थैंक you and अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। पहले हम अध्याय के बारे में पढ़ेंगे। प्रस्तुत प्रस्तुत कविता के रचयिता हिंदी के प्रसिद्ध कवि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना हैं। यानी कि इस कविता के रचयिता सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी हैं। इसमें कवि ने जाड़े की एक शाम को किस, एक किसान के रूप में सुंदरता से चित्रित किया है, यानी कि जाड़े के किसान के रूप में बताया है। इन्होंने थोड़े शब्दों में गागर में सागर भरने जैसा सराहनीय काम किया है, यानी कि इन्होंने थोड़ी बहुत कुछ कहा है। अब हम कविता को पढ़ेंगे। आकाश का साफा बांधकर पहाड़, घुटनों पर पड़ी है नदी चादर सी, पास ही दहक रही है पलास के जंगल की अंगीठी, अंधकार दूर पूर्व में सिमटा बैठा है भेड़ों के गले सा। अचानक बोला मोर, जैसे किसी ने आवाज़ दी, सुनते हो चिलम औंधी, धुआं उठा, सूरज डूबा और अंधेरा छा गया। एक बार फिर से पढ़ते हैं। आकाश का साफा बांधकर सूरज की चिलम खींचता बैठा है पहाड़, घुटनों पर पड़ी है नदी चादर सी, पास ही दहक रही है पलास के जंगल की अंगीठी, अंधकार दूर पूर्व में सिमटा है भेड़ों के गले सा। अचानक बोला मोर, जैसे किसी ने आवाज़ दी, सुनते हो चिलम, धुआं उठा, सूरज डूबा और छा गया। अब हम इसकी मीनिंग पढ़ेंगे। आकाश का साफा बांधकर सूरज की चिलम खींचता बैठा है पहाड़, यानी कि आकाश, आकाश का साफा बांधकर सूरज की रोश, साफा, साफा जैसे कि सिर पर बाँध, सिर पर पगड़ी के रूप में बांधे जाने वाले कपड़े को क्या कहते हैं? साफा कहते हैं। और आकाश का, आकाश की पगड़ी बांधकर आकाश की पगड़ी बांधकर सूरज की चिलम। चिलम क्या होती है? मिट्टी का एक सिगार होता है जिसमें तंबाकू रख के पिया जाता है, उसको चिलम कहते हैं। खींचता बैठा है पहाड़, यानी कि आकाश आकाश का, आकाश की पगड़ी बांधकर सूरज की चिलम खींचता बैठा है। कौन बैठा है? पहाड़। घुटनों पर पड़ी है नदी चादर सी, यानी कि इनके घुटनों पर नदी जो है चादर के रूप में पड़ी हुई है। पास के जंगल की अंगीठी। और पलास क्या होता है? टेसू के लाल रंग का फूल जो होता है उसे पलास कहते हैं। टेसू के लाल रंग का फूल उसे क्या कहते हैं? पलास कहते हैं। तो जंगल, जैसे जब जंगल में बताया गया इसमें कि जब शाम है तो जंगल में वो ऐसा लगता है जैसे कि पलाठी दहक रही है, ऐसा कवि को प्रति। अंधकार दूर पूर्व में सिमटा बैठा है भेड़ों के। अंधकार यानी कि जो अंधेरा है वो धीरे धीरे, अंधकार धीरे धीरे छा रहा है और सिमटा बैठा है भेड़ों के गले सा। सिमटा माने इकट्ठा हुआ, सिमटा मीन्स क्या हो जाएगा? इकट्ठा हुआ। भेड़ों के गले सा, यानी कि गले सा मतलब झुंड में, यानी कि अंधकार, अंधकार दूर पूर्व में सिमटा बैठा है, झुंड में बैठा है भेड़ों के गले सा। अचानक बोला मोर, यानी कि ऐसा प्रतीत होता है कि अचानक मोर बोलता है, जैसे किसी ने आवाज़ दी। मतलब मोर, मोर को ऐसा लगता है, अचानक बोला मोर जैसे किसी ने आवाज़ दी। सुनते हो, सुन रहे हो, चिलम औंधी। चिलम औंधी मतलब, औंधी मतलब उल्टी, उल्टी दिशा, मतलब जो चिलम है वो उल्टी दिशा में बह रही है और ऐसा लगता है कोई बोल रहा है सुनते हो। धुआं उठा, चिलम का जो धुआं है वो उठता है। सूरज डूबा और अंधेरा छा गया, यानी कि सूरज डूबता है और अंधेरा छा जाता है। सो आप लोग को ये कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मुझसे कोई भूल हुई हो तो प्लीज़ उसके लिए माफ़ करिएगा। Thank you.